बुधवार को अपने अल्प प्रवास के दौरान बेटमा पहुंचे भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष एम एजाज खान का अल्पसंख्यक मोर्चा और भाजपा कार्यकर्ताओं ने ढोल धमाकों के साथ स्वागत किया। वहीं उन्होंने अंबेडकर चौराहे पर स्थित अंबेडकर प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और कार्यकर्ताओं से भेंट की। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष एजाज खान इंदौर से बेटमा होते हुए धार के लिए रवाना हुए, जहां उनके स्वागत में बेटमा मंडल अध्यक्ष, क्षेत्र के अल्पसंख्यक मोर्चे के कार्यकर्ता व भाजपा से जुड़े नेतागण उपस्थित रहे। मीडिया से चर्चा के दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने देश के लिए कई कड़े निर्णय लिए हैं। वे भारत को विश्व गुरु बनाने की ओर अग्रसर है। वहीं उन्होंने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उनका काम टोपी पहनकर टोपी पहनाने का है। कांग्रेस ने मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक बनाकर रखा है। बेटमा इंदौर से राजन सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
कल जो यात्रा हमने शुरू की है वो सीहोर से, सीहोर के बाद हम आए देवास, देवास से इंदौर के कार्यक्रम में हम रहने के बाद अब हम जाएंगे धार। हमारा सिर्फ ये है कि जो भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, जो निष्ठावान कार्यकर्ता हैं, उनके साथ रहकर आने वाले विधानसभाओं की रूपरेखा और भारतीय जनता पार्टी के किए गए कार्यों को जन जन तक पहुंचाने के लिए हम ये प्रयास कर रहे हैं। देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं और अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ता बनाने में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का अहम रोल रहा है। भारतीय जनता पार्टी में कोई किसी की मांग मांग नहीं, बल्कि जो भी भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व द्वारा जो भी सौंपा जाता है उसका हम लोग सम्मान करते हैं। देखिए, क्या है कि नरेंद्र मोदी की तो तुलना कोई भी नहीं कर सकता। वो इस भारत को विश्व गुरु बनाने में उनका बहुत बड़ा वो है और आज मालिक का शुक्र है कि पूरे वर्ल्ड के अंदर क्या है वो वैक्सीनेटर का मामला हो या वो आर्थिक मदद का मामला हो, इसमें जो है माननीय नरेंद्र मोदी की अहम भूमिका रही है। इससे पहले भी सरकार रही, अब उनके तुलना में माननीय नरेंद्र मोदी ने जो काम किए हैं वो सबके सामने जग जाहिर हैं। झूठ का पुलंदा है कांग्रेस के पास, उसने हमेशा मुसलमानों को टोपी पहनकर टोपी पहनाई है। मुसलमानों को दुष्प्रचार क्या कर रहे हैं? आज जितनी भी योजना चल रही है वो मुसलमानों के के लिए योजना चल रही है। आज जो मुसलमानों की बद से बदतर हालत है, इसका जिम्मेदार अगर कोई है तो कांग्रेस सरकार है। कांग्रेस की सरकार ने जब रही सत्तर सालों में तो मुसलमानों को अपना वोट बैंक बनाकर रखा। आज इतना है कि मुसलमान स्वावलंबी बन गया है, मुसलमान अच्छे अच्छे पदों पर आ गया है। ये अगर then है तो ये भारतीय जनता पार्टी की सरकारों की देन है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।